चॉकलेट में रेड कलर लाना बहुत ही मुश्किल होता है। इस रेड कलर को मैंने कैसे लाया है, आपको आज मैं ये दिखाने वाली हूँ। चॉकलेट कलर जो हम लोग यूज़ करते हैं, उससे भी प्रॉपर रेड कलर नहीं आता है। आज मैंने जो ट्रिक अपनाया है, उसको आपके साथ मैं शेयर करूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं एक हाफ़ केजी का केक। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. एक कप प्रीमिक्स में आधा कप से थोड़ा सा कम मैंने पानी ऐड किया है और वन टीस्पून रिफाइंड ऑयल डालकर मैं इसे मिक्स कर ले रही हूँ। आज मुझे Pineapple cake बनाना है हाफ़ के जी का, लेकिन ये anniversary cake है तो इसे डेकोरेट करने के लिए मुझे चॉकलेट की गार्निशिंग भी तैयार करनी है। यहाँ एक या दो स्पीड पे ही हमें इसे मिक्स करना है। अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद मैं इसे पाँच इंच के केक टिन में डालूँगी, लेकिन उससे पहले मैं छोटे-छोटे कप केक बना रही हूँ। और ये कप केक क्यों बना रही हूँ ये आगे चलकर मैं बताऊँगी आपको। तो पहले मैंने कप केक में डाल दिया है और उसके बाद मैं पाँच इंच के मोल्ड में सारे बैटर को डाल दूँगी। ओटीजी को 160 डिग्री पे मैंने प्रीहीट होने के लिए छोड़ दिया है और 160 डिग्री पे इसे 40 मिनट के लिए बेक करेंगे। कप केक को भी मैं इसी के साथ बेक करूँगी, लेकिन उसे 40 मिनट के पहले हमें निकाल लेना है। अब इसे टैप करने के बाद मैं प्रीहीटेड ओटीजी में इसे डाल दूँगी और 40 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। यहाँ पे मैंने वाइट कंपाउंड लिया है जिससे मैं गार्निशिंग तैयार करूँगी। इसके लिए मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में इसे काट ले रही हूँ और 30 सेकेंड के लिए मैं इसे माइक्रोवेव में मेल्ट कर लूँगी। एक बार में 45 सेकेंड या एक मिनट के लिए इसको कभी भी ना मेल्ट करें। 30 सेकेंड 30 सेकेंड के लिए ही करके मेल्ट करें। गर्मी है, 30 सेकेंड में भी इस तरीके से मेल्ट हो जाता है आसानी से। हमें वाइट कलर की भी चॉकलेट चाहिए इस तरीके से और रेड कलर की भी चॉकलेट चाहिए। तो पहले मैं वाइट कलर के जो चॉकलेट चाहिए उसे मैं तैयार कर ले रही हूँ। और चॉकलेट मोल्ड में डालने के बाद आप इस तरीके से देर तक अच्छी तरीके से टैप करें ताकि कोई इसमें लम्स या कोई भी इसमें बबल ना हो। आप खुद ही वीडियो में देखिए कि मैंने कितनी बार रेड कलर पाउडर कलर इसमें ऐड किया, लेकिन इसका कलर प्रॉपर रेड नहीं आ रहा था। ये मैजिक कंपनी का चॉकलेट कलर है जो कि पाउडर फॉर्म में आता है और इससे कोई भी असर नहीं हुआ। मैं यहाँ पे एक छोटे से बाउल में मैजिक का रेड कलर ले रही हूँ। चार से पाँच बूंद मैंने लिया है यहाँ पे और इसे बस सात से आठ सेकेंड में भी ये इस तरीके का ड्राई हो जाएगा। आपको माइक्रोवेव में इसे सात से आठ सेकेंड के लिए इसे ड्राई करना है। मैजिक कंपनी का मैंने मैजिक रेड कलर लिया था और इसे मैंने जब माइक्रोवेव में सात से आठ सेकेंड के लिए गर्म किया तो इसका जो अंदर से पानी होता है, नमी होता है, वो हट जाता है और उसके बाद मैंने इसे चॉकलेट में मिक्स कर दिया है।
और अभी आप जिस तरीके का कलर देख रहे हैं, ये फ्रिज में जाकर जब ठंडा होकर निकलेगा बाहर तो आप इसका प्रॉपर रेड कलर देखेंगे। आपके पास अगर पाउडर कलर ना हो और पाउडर कलर से ज़्यादा बेटर है, आप अगर होम बेकर हैं तो आपके पास कोई भी जेल कलर तो होगा ही। अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं भी है तो आप एक सिंपल सी कोई भी स्टील की कटोरी में पाँच से सात बूंद कोई भी कलर लें, जिस कलर का आपको चॉकलेट बनाना है वो ले लें और उसे एक मुश्किल से पाँच सेकंड के लिए गैस पे गर्म कर लें और उसके बाद उस कलर को आपको यूज कर लेना है। आपका चॉकलेट कलरफुल हो जाएगा। मैंने जो मफ़िन बनाया था उसे बाहर निकाल लिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारी सामग्री मैं अभी यूज़ करने वाली हूँ। पाइनएप्पल के छोटे छोटे स्लाइस मैंने रखे हैं, अरोमा रखा है मैंने और साथ में फिलिंग क्रस जो पानी से मैं सोक करूँगी वो पानी रखा था और स्पंज मेरा था। तो स्पंज को मैं इस तरीके से निकाल लूँगी केक टिन से और इसके लेयर को बराबर बराबर काट लूँगी। ये Anniversary cake है और हाइटेड केक है, इसलिए मैंने इसे चार लेयर में कट किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने चारों लेयर काट लिया है। अब मैं इसको क्रम कोट करने वाली हूँ, जिसके लिए मैंने एक कप Whipping cream को व्हिप करके रखा है और इसमें से थोड़ा सा मैं निकाल रही हूँ क्रम कोट करने के लिए, जिसमें मैं पाइनएप्पल अरोमा यानी इम्बल्सन जिसको बोलते हैं वो मिक्स करूँगी और अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इसी से मैं क्रम कोट करूँगी। बाकी बचे क्रीम को मैं फ्रिज में ढक कर रख दूँगी क्योंकि गर्मी का समय है और इसमें क्रीम बाहर रखने से मेल्ट हो जाएगा, आपका प्रॉपर आइसिंग नहीं होगा, इसलिए बाकी बचे क्रीम को हमेशा फ्रिज में रखते हैं। और यहाँ पे मैंने पहले लेयर पे पानी से सोक किया है और उसके ऊपर क्रस्ट डाला था, साथ में क्रस्ट के ऊपर मैंने क्रीम लगाया और अब मैं फिलिंग लगाने के बाद छोटे-छोटे पाइनएप्पल के टुकड़े डाल रही हूँ और यही प्रोसेस मुझे तीनों लेयर में करना है। लास्ट लेयर पे सिर्फ मुझे क्रस्ट डालना है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। यही प्रोसेस हमें करना है, क्रस्ट डालना है, उसके ऊपर क्रीम लगाना है, उसके ऊपर पाइनएप्पल फिलिंग डालनी है और फिर पाइनएप्पल के छोटे-छोटे टुकड़े डालने हैं और फिर नेक्स्ट लेयर रखना है। इसी तरीके से मैंने फोर्थ लेयर भी रख दिया है और उसके ऊपर क्रस्ट डालने के बाद क्रीम लगाकर अब इसका क्रम कोट कर लूँगी मैं। क्रम कोट करने के बाद 15 मिनट ज़रूर फ्रिज में रखना चाहिए क्योंकि ये सेट हो जाएगा तो आपकी आइसिंग बहुत ही अच्छी होगी। पैलेट नाइफ की सहायता से इस तरीके से सावधानी से इसे बोर्ड पे मैं डालूँगी और अब थोड़ा सा दो से तीन बूंद के करीब मैंने इसमें पाइनएप्पल इम्बल्सन ही डाला है क्योंकि जो पिक्चर दिया गया था उसका कलर जो था वो हमें लाना था।
इसीलिए मैंने केक में कलर ना डालकर इम्बल्सन ही डाल दिया था, क्योंकि ज़्यादा कलर नहीं चाहिए था हमें, ताकि इसमें अब फ्लेवर भी आ गया और थोड़ा सा कलर भी आ गया तो काफ़ी टेस्टी लगेगा ये क्रीम। अब इस क्रीम को मैं पाइपिंग बैग में डालूँगी। इस तरीके से मैं पाइपिंग बैग में इसे भर लूँगी। साइड में हमें डिज़ाइन बनाना है, जिसके लिए इस तरीके से थोड़ा सा मोटा लेयर क्रीम का लगाना होगा, क्योंकि डिज़ाइन के थ्रू क्रीम बाहर निकलेगा तो बहुत कम अगर क्रीम रहेगा तो वो डिज़ाइन प्रॉपर नहीं बन पाएगा। इसीलिए मैंने यहाँ पाइपिंग बैग का यूज़ किया है और आप देख सकते हैं कि कौन सा डिज़ाइन बनने वाला है। काफ़ी खूबसूरत लगता है ये डिज़ाइन। इस तरीके से डिज़ाइन बना लूँगी और ऊपर जो थोड़ा सा क्रीम था उसे मैं हटा लूँगी। यहाँ पे जो मैंने मफ़िन बनाया था उसको मैंने तोड़ लिया है बारीक और उसमें मैंने डाल दिया है क्रश और इसे अब मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से मिक्स करने के बाद और भी मैंने दो तीन मफ़िन को यहाँ पे लिया था और इसे तोड़कर मिक्स कर लिया है क्रश के साथ। और ये चॉकलेट जो मैंने लगाया था, कोट करके रखा था, उसमें मैं डाल रही हूँ इसे। अब मैं इस चॉकलेट को कवर करने के लिए इस तरीके से रेड का जो कलर मैंने यूज़ किया था मैजिक कंपनी का, उसी को मैंने कटोरी में हल्का सा आग दिखाया है, हल्का सा गैस जलाकर उस पर दिखाया है मुश्किल से चार से पाँच सेकंड के लिए, और वो इस तरीके का कलर बन गया है। अब मैं इसी कलर से इसके बैग को ढक दूँगी अच्छे तरीके से, ताकि ये बढ़िया सेट हो जाए इसके ऊपर। और इसके ऊपर हमें लगाना है टूथपिक, क्योंकि हमें इसे केक के ऊपर खड़ा रखना है, इसलिए टूथपिक लगाना ज़रूरी है इस तरीके से। और आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट रेड कलर आया है। यही रेड मुझे चाहिए था anniversary cake के लिए। थोड़े से इवोपेरेक्स में मैंने यहाँ पे गोल्डन डस्ट मिक्स किया है और मिक्स करने के बाद मैं केक के ऊपर इस तरीके से लगा रही हूँ, क्योंकि कस्टमर ने जो मुझे स्क्रीनशॉट दिया था वो कुछ इस तरीके का था। आप देख सकते हैं साइड में जो मुझे स्क्रीनशॉट मिला था, मैंने उससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत केक बनाया, ये कस्टमर का कहना था और कस्टमर काफ़ी ज़्यादा खुश थे। कोई आपको इस तरीके से अगर बोलता है कि जो मैंने स्क्रीनशॉट दिया था आपने उससे ज़्यादा अच्छा केक बना कर दिया है, ये बहुत ही बा, बड़ी बात होती है। ये किसी भी होम बेकर के लिए बहुत बड़ी बात होती है कि कस्टमर को केक बहुत ही अच्छा लगता है और वो काफ़ी तारीफ़ करते हैं, फ्लेवर भी अच्छा रहे और डिज़ाइन भी अच्छा रहे तो होम बेकर के मन में भी तसल्ली होती है, बहुत ही खुशी होती है। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत ये केक बना है, बहुत ही प्यारा सा सिंपल केक है लेकिन बहुत ही प्यारा सा केक है। तो आपको भी कभी भी इस तरीके का रेड कलर यूज करना हो चॉकलेट के ऊपर तो आज मेरे बताए हुए तरीके से ज़रूर करें। आपने अभी साइड में फ़ोटो देखा, मेरा केक बनकर तैयार है और स्क्रीनशॉट जो था वो भी आपने देख ही लिया है।
कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें कैसा लगा ये केक आपको, और आप इसकी प्राइस पूछेंगे कमेंट करके, इसलिए मैं पहले ही बता देती हूँ कि इसका प्राइस मैंने लिया था फाइव हंड्रेड। बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा केक बना है, आप देख सकते हैं। अब मैं इसे पैक कर देती हूँ। दो से तीन घंटे केक को फ्रिज में सेट होने दीजिए, उसके बाद ही कस्टमर को दीजिए। आप देख सकते हैं मैंने इसे पैक कर दिया है।